DCA course, Diploma in Computer Application, जो की 12th के बाद एक वर्ष का computer diploma course होता है जी हाँ, DCA, Diploma in Computer Application, computer के अनुपरियोग, computer में क्या क्या चीजें कर सकते हो आप किस किस प्रकार की documents बना सकते हो, कैसे graphics design की जाती है, कैसे internet का use किया जाता है कैसे documents बना जाते है, कैसे accounting की जाती है यह यह उपियोग होते है, office में कैसा उपियोग होता है, education में कैसा उपियोग होता है medical में क्या उपियोग होता है, एक editing में क्या उपियोग होता है इन सारे उपियोगों को सिखाया जाता है आपको DCA में एक वर्ष के computer diploma course में जब आप इन सारी चीजों को सीख जाते हैं इससे सम्मंदित कोई भी जॉब मार्केट में आती है वहाँ DCA का एक वर्ष का डिप्लोमा मांगा जाता है इसमें दो समिस्टर होते हैं सिक्स मन्त में फर्स्ट समिस्टर का एक्जाम चार सब्जेक्ट पढ़ने हैं सेकेंड समिस्टर में चार सब्जेक्ट पढ़ने हैं पूरे सब्जेक्ट पढ़ लिए एक्जाम दे दिया दो मार्क शीट एक डिप्लोमा जाएगा और इसका इस्तमाल किया जाता है जैसे कि कहीं पर भी डेटा इंट्री ऑपरेटर की जॉब निकलती है यूपी में पुलिस बिभाग में डेटा इंट्री ऑपरेटर की जॉब निकली हुई है वहाँ पर DCA का डिप्लोमा मागा जा रहा है इसी प्रकार से जो है पटवारी सचेब आपका आर्मी में भी computer operators की जरूरत होती है आज कल computer operators की जरूरत तो हर विभाग में है क्योंकि सारा data तो computer में ही maintain हो रहा है इसी कारण से आज इंडिया में जितनी भी vacancies आ रही है है ना उस में specific रूप से ये बोला जाता है कि जो candidate apply कर रहा है उसको computer का knowledge अनिवारी रूप से होना चाहिए और knowledge के साथ-साथ एक वर्स का computer diploma course अगर 12th pass है वो तो DCA जो है वो होना ही चाहिए तो आज जितनी भी computer operator से संबंदिज जॉब निकलती है टाइपिंग से संबंदिज जॉब financial accounting से संबंदिज जॉब निकलती है ग्राफिक्स designer के रूप में जितनी जॉब निकलती है वेब development के रूप में जितनी जॉब निकलती है दिजिटल marketing के रूप में जितनी जॉब निकलती है सभी में DCA का diploma मांगा जाता है इसी परकार से अगर कहीं जो है पढ़ाने से जॉब है और उसमें बच्चों को पढ़ाना है, बेसिक नॉलेज के लिए पढ़ाना है, वहाँ पर भी एक DCA का डिप्लोमा मांगा जा सकता है, तो यदि आप DCA कर लेते हैं, तो आप इलिजिबल हो जाते हैं, इंडिया की सभी स्टेट गवर्मेंट और सेंट्रल गवर्में जॉब में अपलाई करने के लिए, जिसमें कम्प्यूटर का एक वर्ष का कम्प्यूटर डिप्लोमा मांगा जाता है, अब ये जॉब आपको कहां से देखना है, इन जॉब को देखने के लिए आप डेली, डेली जो न्यूजपेपर लोकल होते हैं, उस पर जाकर के आज कल तो इंटरनेट में, वेबसाइट में ही वो सारा डेटा अपलोड हो जाता है, सरकारी-result.com, किरन-new-genancy.com और भी बहुत सारी साइट्स हैं, जहां पर की हर गवर्मेंट जॉब के बारे में नोटिफिकेशन आ जाता है, और उस नोटिफिकेशन में आपको देखना ह 12th कहां मांगा गया है, DCA कहां मांगा गया है, अगर आप graduate हो गए हो, DCA किया हुआ है, तो भी वहाँ पर कई जगा ऐसा होगा कि एक बरसी computer diploma course, तो वहाँ पर भी DCA चल जाएगा, इसके अलावा आपको ये देखना है कि जो ऐसी sites होती है, monsterindia.com, nokri.com, timesjobsindia.com और भी आस computer का diploma है, वहाँ जाकर के जैसे ही keyword type करेंगे, computer operator, data entry operator, Hindi English typing और या जो आपको वहाँ पर computer संबंदित job सर्च करेंगे, हजारों job जाएगे, वहाँ पर company में जाएए, उसकी email उठाएए, उसको अपना resume forward कर दीजे, या अगर आप उस job site में अपना resume upload करते हैं ना, तो वो job site वाले ही, जो employer जिनको जरूरत है आपकी, और आपको मिलाने का काम करते हैं, वो email आपका उन तक भेजते हैं, फिर वो आपसे संपर करते हैं, आपका interview होता है, तो इस तरीके से आपके लिए बहुत अच्छी सुधा है, आज के समय में job दूणने की, तो DCA course के बाद, आज के इस वीडियो में हमने बतलाया, कि किन किन job में आप apply कर सकते हो, तो यदि आप DCA course करना चाहते हो, ठीक, या अपने friend के लिए आप ये course करवाना चाहते हो, तो वीडियो के description में आईए, app download कीजिए, जिसका नाम है my computer course, इस course के store tab में जाएए, DCA course को join कीजिए, आपको certificate email किया जाएगा, original copy post द्वारा आपके घर के address में भेज दी जाएगी, यदि ये वीडियो आपको पसंद आया हो, तो वीडियो को like जरूर करें, अपने friends के साथ share करें, जिनको DCA की जानकारी चाहिए, कि भाई, किस job में ये मांगा जाता है, उनको जरूर share करें, YouTube चनल को subscribe कर लें, और हम मिलते हैं अगले वीडियो में,